नमस्क्राइब दोस्तों स्वागत है शोमुस बाली जी के और एक हेल्फ कंसर्ण वीडियो में आज के इस वीडियो में बात करने वाले और एक दवा के बारे में जिसका नाम है ऐसी क्लोवीर जो ऐसी क्लोवीर डिस्पर्सिबिल टैबलेट्स आईपी 400 मिली ग्रम का एसी क्लोवीर होता है एक 800 मिली ग्रम में भी आता है इसको एसी क्लोवीर नाम से ही ब्रैंडिंग किया गया यह सीपला का टैबलेट है नाम है एसी वीर 400 यह ब्रैंड नेम है एसी वीर 400 मगर दवा का नाम है एसी क्लोवीर 400 मिली ग्रम अब बात करते है जेकि ऐसा एसी क्लोवीर 400 mg टैबलेट क्या है किस प्रकार के दवा है इसमें कौन-कौन से साल्ट कॉंपोजिशन है क्यों प्रेस्क्राइब किया जाता है इसके साइड एफेक्स क्या है और इंडियन ब्रैंड आल्टनेटिव क्या है सारे के सारे सवाल के जवाब इस वीडिय टैबलेट यह किस प्रकार के दवा है यह एक एंटिवाइरल दवा है जैसे कि एंटिवाइरल दवा है जैसे कि एंटिवाइरल विमारी से चुटकारा दिलाता है और इस दोनों के काम करने के तरीके में बहुत अंतर होता है जब एंटिवाइटिक्स हम इस्तमाल करते हैं त इन के बाद ही हमें बहुत सादा इंप्रूव्मेंट देखनों को मिलता है वहीं पर ऐसा इकलोविर जो है मतलब जो एंटिवाइरल दवा होता है उस हिसाब से उतना एफेक्टिवली काम करने में धिखता नहीं है इसलिए क्योंकि वाइरल रेप्लिकेशन का जो साइकल है वो अपने तरीके से चलता है यह यह एंटिवाइरल जो दवा यह वाइरस की लाइफस्टाइल के कुछ-कुछ एरिया में इंपैक्ट कर सकता है उसको डिले मतलब उसको वो प्रॉसेस को जल्दी से जल्दी एंड कर सकता है अगर टोटली वाइरस को एलिमिनेट कर रहा है इसके लिए पॉसिबल नहीं होता और वाइरस जो काम करता है बहुत ज्यादा बहुत फास्ट एप्रिकेट करता है और मतलब एक से दो, दो से चार ऐसे बनते रहता है वह अब बात करते हैं salt composition की तो इसमें क्या है acyclovir acyclovir जो जो भी प्रकार के दवा आप देख लो जहां पर इंड मियंत में VIR लिखा हुआ है तो generally antiviral दवा होता है तो acyclovir गैंक cyclovir ऐसा अलग अलग होता है तो acyclovir 400 एक प्रकार के antiviral तो इसके अंदर acyclovir antiviral दवा मौझूद है अब बात करते कि acyclovir किस प्रकार की infection में दिया जाता है तो viral infection में दिया जाता है मैंने आपको बताया कि antibiotics के तरह viral infection में देदार हम यह antivirals के इस्तमाल नहीं करते हैं क्योंकि इसकी efficacy उतना नहीं है भाई क्योंकि antibiotic जब काम करता है न दिखता है कि यह काम हो रहा है लोग अच्छे feel करते हैं बैक्टी जब मरता है ठीक होता है tissues मगर virus जब काम करने लगता है तो virus की जो normal life cycle है अगर वो तीन दिन की life cycle है तो उस हिसाब में होता है अगर आप antivirals लो चाहें नो लो उसमें कुछ ज्यादा फरक नहीं पड़ता है हां कुछ कुछ बीमारी है जहां पर antivirus लेने से एक extra मदद मिल जाता है शरीन में जो impact होता है वाइरस का उसका impact थोड़ा सा कम हो सकता है लोड थोड़ा सा कम हो सकता है इसी लिए कुछ-कुछ बड़े वाइरल infections में यह antiviral दवा जो है वो दिया जाता है तो जैसे के हर्पिस में दिया जाता है हर्पिस simplex virus हर्पिस simplex virus की treatment में shingles के treatment में chicken pox जो बहुत common है आम तोर पर हमको दिखा जाता है chicken pox की treatment में acyclovir नहीं आ जाता है में मेरे life में acyclovir दवा एक ही बार लिया था मुझे जब chicken pox हुआ था तब मतलब that is near about 10 to 12 days 7 to 10 days viral fever basically उसके साथ साथ वो blisters जैसा सब कुछ हो ना तो वह तब acyclovir मेंने लिया था और इसमें देखो एक packet में पांच आता है तो इसको इससाब से दिया जाता है हुआ चिकन बॉक्स नॉर्मली साथ से 10 दिन लगता है मुझे भी वही टाइम लगा मगर वहां पर फिर भी मैंने यह दवा लिया था क्योंकि इससे थोड़ा कुछ सपोर्ट बॉड़ी को एक्स्ट्रा मिलता है वाइल की लाइफ साइकल के में कुछ-कुछ जगा पर यह रोक लगाता है ताके वह उतना जल्दी ग्रो ना कर पाए तो इसके चलते लोड जो है वाइरल लोड जो होता है थोड़ा कम हो जाता है वही मदब है इसके लिए अब बात करते कि अंटी-वाइरल जो ड्रग है ऐसा एक लोड वीरिस कि साइड एफिक्ट के बारे में तो को इसके साइड एफिक्स भी है और साइड एफिक्स के तौर पे जो है वह डाईजिशन की साइड एफिक्ट है मतलब एक उल्टी जैसा फिलिंग आना उल्टी भी ह सकता है diarrhea हो सकता है headache रहेगा और ऐसा लग सकता है कि आपको नींद आ रहा है चक्कर आ रहा है ऐसा भी feeling हो सकता है तो यह सारे चीज़ें यहां पर हो सकता है acyclovir के a side effect खास करके अगर आप खाली पेट यह ले लेते हो तो बहुत ज्यादा हो सकता है, इसके लिए खाने के साथ ही इसको लेना चाहिए, आफटर फुड आपको इसको लेना चाहिए, खाने से पहले बिलकुल लेना नहीं चाहिए, Acicivier 400 बनाता है, अगर आपको Acivier 400 नहीं मिलता है, तो brand market में कौन-कौन सी अलग ऐसा एकलोवीर मौझूद है, तो आपके सामने हर Harpix बोलके एक दवा आता है, Harpix, जो Harpix Simplex Virus के नाम से आपके सामने ये list है, Harpix बोलके आता है, Zovirax बोलके आता है, Zovirax भी बहुत famous है, as a brand जो इंडिया में मौझूद है, Zovirax, Asivir और Harpix, ये तीन प्रकार के अलग अलग दवा और ये सारे प्रकार की जो दवाई, Indian brand alternatives है, ये आपको मिल जाएगा, 400 mg में चाहिए तो 400 में मिलेगा, 800 mg में चाहिए तो 800 mg में मिलेगा, मगर dosage बहुत important है, अगर आपको viral infection है, viral infection में शरीद बहुत weak हो जाता है, और एक pro tip बताते हैं, most of the viral infection में जो चीज़ करने चाहिए हो है high fluidity, आप अगर hydrated रखोगे body को, बहुत ज़्यादा fluid consume करेंगे, जैसे नारियल पानी हो गया, मतलब उसके साथ-साथ हो गया, आप fruit juices हो गया, या फिर fruits normally खाने, यह सारे चीज़े से, body जब hydrated रहेगा, पानी ज़्यादा पिए, body hydrated ज़्यादा रहेगा, तो automatically viral infection में बहुत जल्दी आप recover कर पाएंगे, या viral, किसी भी प्रकार के viral infection का यहीं मंत्रा है, to get out of it in a fast time frame, तो आशा करते हैं वीडियो आपके लिए helpful रहा, वीडियो अच्छा लगा तो like कर देने, share करने अपरे दोस्तों के साथ, कालीक के साथ, family members के साथ, और subscribe करने इस चैनल को, ताकि ऐसे वीडियो आपको मिलता रहा है, thank you, bye.